और आज के इस LIVE चर्चा के कार्यक्रम का जो विषय है, संसार स्वप्न के समान है, श्री राम जी के कर्मों का फल। संसार स्वप्न के समान है और श्री राम जी के कर्मों का फल श्री रामचरितमानस के द्वारा। तो चर्चा तो रामचरितमानस के आधार पर ही आगे बढ़ेगी, लेकिन विचारणीय तथ्य है, आज बहुत गंभीर बातें हैं कुछ। कल जो हमने सुना मन की मंथरा, हर मन में एक मंथरा बैठी है, तो मंथरा कैकेयी को किस प्रकार से उस्काती है, कैकेयी को किस प्रकार से स्वप्न दिखाती है कि अरे तू महारानी बन जाएगी, तेरा बेटा भरत जो है राजगद्दी पर बैठेगा और उस भरत के ऊपर जो सब पर शासन करेगा, पूरी अयोध्या का जो राजा होगा, उसके ऊपर तेरा अधिकार है। राम ने और कौशल्या ने तो कपट किया है, छल किया है, इसलिए तू अपने दो वरदान राजा से मांग ले। एक तो चौदह वर्ष के लिए श्री राम जी का वनवास और दूसरा भरत का राज्याभिषेक। कैकेयी मान लेती है, दशरथ आते हैं, दशरथ राजा दशरथ को पता चलता है कि उनकी पत्नी, उनकी प्रिय पत्नी कैकेयी कोप भवन में है। कोप भवन में जाकर राजा दशरथ कैकेयी से मिलते हैं, वार्तालाप करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि कैकेयी बताओ आखिर क्या हुआ, किस कारण तुम इस कोप भवन में हो, कोप भवन में रहने के पीछे कारण क्या है ये बताओ। राजा दशरथ जानना चाहते हैं कि क्यों कोप भवन में है। कैकेयी अपने बाल बिखेर कर, गोस्वामी जी कहते हैं उसके जो केश हैं वो काले नागिन के समान बिखरे हुए थे, बाल बिखेर कर बैठी हुई है कैकेयी, टेढ़ी नजरों से देख रही है, आंखों से मोटे मोटे आंसू बहा रही है, आंखों से मोटे मोटे आंसू बहा रही है और राजा को विवश कर रही है वरदान देने पर। और अंत में जो दशरथ नहीं देना चाहते वो भी मांग रही है। राजा सुनकर मूर्छित होकर गिर जाते हैं, मूर्छित होकर गिर जाते हैं। भरत का राज्य अभिषेक तो मान लेते हैं, लेकिन राम को वनवास क्यों? स्वयं से अपने ज्येष्ठ पुत्र श्री राम को दूर करने का मन राजा दशरथ का नहीं है।
राम का वनवास क्यों? वन का माहौल वो जानते हैं, वन में कितनी असुरक्षा होती है, वन में कितना कष्ट है, वन में कितना दुख है, उसके लिए वनवास मत मांगो। ऐसा कहते हुए कैकेयी से प्रार्थना करते हुए राजा मूर्छित हो जाते हैं। भगवान श्री रामचंद्र जी को थोड़ी बहुत सूचना मिलती है कि राजा दशरथ बहुत समय से कैकेयी देवी के महल से बाहर नहीं निकले। श्री रामचंद्र जी भी जाते हैं और पता चलता है कि वहां पर तो ऐसी घटना घट रही है और यह रघुकुल की रीति है कि वचनों को निभाना है। अपने पिता को देखा कि भाई पिता वचन निभाने में चूक रहे हैं। दो वचन उन्होंने दिए थे कैकेयी को कि दो वरदान मैं दूंगा, लेकिन आज जब कैकेयी वरदान मांग रही है तो दे नहीं पा रहे। उस समय श्री रामचंद्र जी सारी बात जानकर खुद ही तैयार हो जाते हैं कि मैं वन जाने के लिए तैयार हूं और मेरा भाई भरत राजा बनेगा, इसकी मुझे सर्वदा ही प्रसन्नता रहेगी और ये प्रसन्नता का ही विषय है, क्योंकि वह योग्य है तो निश्चय ही एक योग्य को ही यह गद्दी मिलेगी, इसमें मुझे तनिक भी कोई दुख नहीं है। श्री रामचंद्र जी वनवास लेने के लिए तैयार हो जाते हैं। देखते देखते पूरे अयोध्या में खबर फैलने लग जाती है, पूरे महल में खबर फैल जाती है और महल से अयोध्या नगरी में फैलनी शुरू हो जाती है। जो इस बात को सुनता है वो ठगा हुआ सा महसूस करता है। किसी को विश्वास ही नहीं होता कि ये ऐसा कैसे हो सकता है, यह अचानक से ऐसा कैसे हो सकता है, यह अचानक से ऐसा कैसे हो सकता है। किसी को कोई मानने को तैयार ही नहीं होता। लेकिन फिर भी जब खबर सही सूत्रों से मिल रही है, राजमहल से आ रही है, तो मानना पड़ेगा कुछ तो घटना ऐसी घट रही है। ना चाहते हुए भी लोग विश्वास तो नहीं कर रहे, लेकिन फिर भी क्या करें, उनके बस में नहीं है। किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा कि अचानक से यह सब क्या हो गया। राम जी वनवास जाने को तैयार हो गए और जब माता सीता को पता चला तो देवी सीता भी तैयार हो गई वन में जाने के लिए। श्री रामचंद्र जी ने कहा कि तुम्हारा अपना स्वतंत्र निर्णय हो सकता है, तुम चाहो तो ना जाओ। सीता जी ने कहा कि नहीं, मैं तो अवश्य जाऊंगी, क्योंकि आप ही मेरे पति हैं, आपके संग ही मेरे पिता ने रहने के लिए मुझे कहा है, तो अब आपके लिए जो भी है, आप महल में तो मैं महल में, आप वन में तो मैं वन में।
मैं वन में ये चलो यहां पर एक पति पत्नी का संबंध भी दिखाया जाता है जो कि वर्तमान में शायद नहीं हो पाता। वर्तमान में कोई आज के समय में जो सही से दिखता नहीं है पति पत्नी के संबंधों में इस प्रकार का संबंध। चलिए फिर भी सीता राम है, वो एक आदर्श है, तो सीता जी जाने के लिए तैयार हो जाती हैं और भगवान राम और सीता जी चल पड़ते हैं। वहीं लक्ष्मण जी, लक्ष्मण जी भी तैयार हो जाते हैं चलने के लिए कि प्रभु मैं भी जाऊंगा। चरणों पे गिर जाते हैं कि मुझे भी चलना है आपके संग, मैं आपके बिना एक पल भी नहीं रह सकता। जाकर अपनी माता सुमित्रा के पास कहते हैं कि मां, भगवान राम कहते हैं कि जाओ अपनी माता से आज्ञा लेकर आओ, तभी तो जाओगे, ऐसे कैसे जाओगे। और जब माता के पास पहुंचते हैं, माता आज्ञा तो दे देगी, लेकिन मां कहती है कि अब तो तेरे ऊपर तेरी पत्नी का भी अधिकार है, इसलिए जा तू अपनी पत्नी से भी आज्ञा ले। और तब लक्ष्मण जी देवी उर्मिला के पास पहुंचकर उनसे भी आज्ञा लेते हैं, उनसे भी आज्ञा लेते हैं। और देवी उर्मिला अपने आप को बड़भागी समझकर कि मैं भाग्यशाली हूं कि मुझे आपके जैसा पति मिला है, जो अपने बड़े भाई के लिए इतना समर्पित है और प्रभु के लिए इतना समर्पित है, अच्छे कारण के लिए समर्पित है। कोई किसी व्यक्ति को समर्पित नहीं होता, यह ध्यान रखिएगा। कोई भी व्यक्ति कभी किसी व्यक्ति को समर्पित नहीं होता, और जहां व्यक्ति के प्रति समर्पण आ जाएगा वहां पर धोखा हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। आप भी कभी किसी व्यक्ति के प्रति समर्पित मत होइए जीवन में, कभी मत होइए व्यक्ति के प्रति समर्पित। अगर समर्पित होना है तो आदर्शों के प्रति समर्पित होइए, समर्पित होना है तो विचारधारा के प्रति समर्पित होइए, उस विचारधारा को समझिए। आज लक्ष्मण जी श्री रामचंद्र जी को समर्पित हो रहे हैं तो श्री राजा राम को नहीं समर्पित हो रहे हैं, वो धर्म को समर्पित हो रहे हैं। अगर श्री रामचंद्र जी को समर्पित हो रहे हैं तो उनका समर्थन कोई अंधापन वाला समर्थन नहीं है, वो धर्म को समर्थन हो रहे हैं। क्या वो बड़े भाई को समर्पित हो रहे हैं? क्या वो राजा राम को समर्पित हो रहे हैं? जी नहीं, वो एक विचारधारा को समर्पित हो रहे हैं, वो धर्म को समर्पित हो रहे हैं। अब भाई तो कोई भी हो सकता है। एक देखिए, एक लक्ष्मण है और एक राम है, और एक विभीषण है और एक रावण है। रावण भी चाहता है कि उसका छोटा भाई विभीषण जो है मेरे प्रति समर्पित हो जाए।
रावण भी चाहता है कि मेरा भाई, मेरा छोटा भाई विभीषण मेरे प्रति समर्पित हो जाए। रावण भी ये चाहता है, लेकिन उसे अपने छोटे भाई का समर्पण प्राप्त नहीं होता। और यहां लक्ष्मण जी श्री राम जी के प्रति पूर्ण समर्पित है, तो ध्यान रखना वो किसी अपने बड़े भाई को समर्पित नहीं है। लोग समाज में बहुत गलत उदाहरण प्रस्तुत करते हैं, बहुत गलत उदाहरण। पुराणों की कथा से इतना गलत उदाहरण मैं किसी दिन वीडियो ही, पीछे भी कुछ वीडियो कर चुका हूं, बोलता हूं, लेकिन किसी दिन इसी विषय पर वीडियो में लेकर आऊंगा। कहीं पर लोग अपने बच्चों को उदाहरण देखें कि देखो गणेश जी ने अपने माता पिता की परिक्रमा कर ली थी और उसी को संसार मान लिया था। अरे भैया तुम शिव पार्वती जैसे माता पिता भी तो बन जाओ पहले। अब पिता तो हिरण्यकश्यपु भी था, ठीक है। तो ऐसे आप पुराणों से चोरी कर कर किसी पर थोपने का काम मत करिए, ये बंद कर दीजिए। परिस्थितियों के अनुसार परिभाषाएं बदलती हैं। हां, आदर्श और विचारधारा का महत्व होता है। परिस्थितियों के अनुसार परिभाषाएं बदल जाएंगी। विभीषण और रावण की परिस्थिति अलग है, लक्ष्मण और राम की परिस्थिति अलग है। लक्ष्मण अपने बड़े भाई को समर्पित नहीं है, ध्यान रखिएगा। लक्ष्मण किसी राजा राम को समर्पित नहीं है, लक्ष्मण एक विचारधारा को समर्पित है। लक्ष्मण का समर्पण धर्म को है, लक्ष्मण का समर्पण नीति को है, रघुकुल को है। राम यह प्रण लेकर चलते हैं कि रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई। लक्ष्मण उसी मर्यादा के, मर्यादा को अपना समर्पण दे रहे हैं, उस आदर्श को अपना समर्पण दे रहे हैं, उस आइडियोलॉजी को अपना समर्पण दे रहे हैं, ना कि अपने बड़े भाई को समर्पण दे रहे हैं। अगर बड़ा भाई राम जैसा है तो समर्पण होना चाहिए, लेकिन यह नहीं कि लक्ष्मण ने अपना जीवन समर्पित कर दिया था राम को, तो ये एक तुम भी वैसा ही करो, एक बड़ा भाई छोटे भाई को शिक्षा देने में लग जाए। जी नहीं, ऐसे काम नहीं चलता। समाज में ऐसे बहुत सारे गलत उदाहरण प्रस्तुत किए जाते हैं। व्यक्ति का उदाहरण नहीं लीजिए, विचारधारा को समझिए, आइडियोलॉजी को समझिए। विभीषण का समर्पण अगर रावण के प्रति नहीं था तो बहुत बढ़िया था। विभीषण का समर्पण राम के प्रति था, भले राम लंका के शत्रु बन के गए थे। विभीषण का समर्पण भी धर्म के प्रति था, विभीषण का समर्पण भी आइडियोलॉजी को था, ना कि किसी व्यक्ति को था।
वैसे ही जब आप किसी गुरु के शिष्य बनते हैं तो गुरु को समर्पण किस प्रकार से करेंगे? उस ज्ञान को समर्पण कीजिए, उस प्रेरणा को समर्पण कीजिए जो गुरु से आपको मिल रहा है, गुरु से आपको प्राप्त हो रहा है। शरीर को समर्पित मत हो जाइए, फिर भी जिस शरीर के माध्यम से प्रेरणा मिल रही है उस शरीर का सम्मान कर दीजिए, क्योंकि उसके माध्यम से मिल रही है। लक्ष्मण जी भी राम जी को समर्पित हो रहे हैं। राम जी शरीर रूप में एक माध्यम है, शरीर रूप में राम भी एक माध्यम बन रहे हैं, लेकिन समर्पण राम के शरीर को नहीं, उस शरीर के माध्यम से जिस विचारधारा का प्रतिपादन हो रहा है, जिस विचारधारा की प्रस्तुति हो रही है, उस विचारधारा को समर्पण है, उस आइडियोलॉजी को समर्पण है, ना कि किसी व्यक्ति को समर्पण। यह हमें ध्यान रखना चाहिए। वैसे ही ये शिक्षा नहीं दी जा सकती कि भाई लक्ष्मण जी ने अपने बड़े भाई को समर्पण दे दिया था, ठीक है, तो तुम भी दे दो। तो विभीषण ने तो नहीं दिया था क्योंकि उसका भाई रावण था। तो बड़ा भाई अगर राम जैसा हो तो फिर ठीक है, समर्पण करना चाहिए। तो उदाहरण प्रस्तुत करते समय ध्यान रखना चाहिए, ठीक है, सबके ऊपर वो चीज लागू हो जाएगी, फिर वैसा बन पाओगे तब तो कर पाओगे। चलिए, तो लक्ष्मण जी भी अंततः आज्ञा लेकर अपनी अर्धांगिनी उर्मिला जी से, देवी उर्मिला से आज्ञा लेकर चल पड़ते हैं वनवास की। वनवास के लिए जब निकलते हैं तो अयोध्या नगरी के लोग भी साथ में निकल जाते हैं और बहुत दूर तक कहते हैं कि साथ में चलते हैं। और फिर उसके बाद नदी पार करने के बाद लोगों का साथ छोड़ता है एक स्थान पर। नदी पार करने से पहले भगवान राम रात्रि समय विश्राम करते हैं और जब रात को सब लोग सोए होते हैं तो मध्य रात्रि में ही वन की ओर निकल जाते हैं। नदी पार कर कर नाव से सब निकल जाते हैं। सुमंत मंत्री साथ में जाते, बाद में उनको भी भेज देते हैं कि आप वापस जाइए, वापस जाइए। सुमंत ऋषि को दशरथ जी ने, सुमंत मंत्री को दशरथ जी ने समझाकर भेजा था कि उसको बोलना कि चौदह वर्ष का मतलब चौदह दिन समझे, चौदह दिन वन में बिताकर आ जाए। ऐसी मान्यता मान ले कि चौदह दिन से चौदह वर्ष हो गए, लेकिन राम जी ऐसे थे नहीं। इसमें क्या संतुष्टि मिलेगी? मन में यही बना रहेगा कि मैंने चौदह वर्षों को चौदह दिन में बिताकर झूठ बोल दिया, मेरी तपस्या को लोग मिथ्या मानना शुरू कर देंगे। और इसलिए रामचंद्र जी ने यह बात स्वीकार नहीं की और नदी पार करके निकल गए। और नदी पार करते ही श्रृंगवेरपुर नामक राज्य लगता था, श्रृंगवेरपुर।
अयोध्या की सीमा वहां समाप्त हो जाती है और अयोध्या की सीमा को पाप पार करके राम, सीता और लक्ष्मण श्रृंगवेरपुर में पहुंच जाते हैं। श्रृंगवेरपुर के राजा थे निषाद राज गुह। वैसे तो वो निषाद कहे जाते थे, लेकिन राजा थे और भगवान राम के परम मित्र थे, उनके परम अनुयायी थे, उनके परम प्रेमी थे, उनसे अत्यंत प्रेम रखने वाले थे और उनके अनुयायी भी थे। और ऐसा जब सूचना निषाद राज तक पहुंचती है कि रामचंद्र जी इस प्रकार से वन जा रहे हैं और मेरे राज्य से होकर जा रहे हैं, तो प्रेमवश, मित्रतावश दौड़े दौड़े आ जाते हैं श्री राम जी से मिलने के लिए, तरह तरह के उपहार लेकर, तरह तरह के भेंट लेकर। यद्यपि अगर कहा जाए लोग जैसी मानसिकता रखते हैं वर्ण और जाति से संबंधित, तो निषाद राज रामचरितमानस में भी आ रहा है कि शूद्र जाति के माने जाते थे, नीच माने जाते थे, ऐसा वर्णन आता है। लेकिन अगर हम उस समय की व्यवहारिकता को देखेंगे या अगर हम समझेंगे तो वहां पर दिखाई देगा कि भगवान राम तो निषाद राज का आलिंगन भी स्वीकार करते हैं, मिलते भी हैं, उनका आतिथ्य उस समय उनके घर नहीं जाते, लेकिन उनके द्वारा दिए गए भोज्य पदार्थ आदि जो भी वो लाते हैं उसको मना नहीं करते और उनके साथ घंटों बैठकर बातें भी करते हैं। तो कालांतर में जिस प्रकार की छुआछूत या जाति की बातें बताई जाती हैं, वैसा रामायण में नहीं दिखाई देता है, नहीं दिखाई देता। पूरी कथा अगर आप पूरी रामायण में पढ़ें तो आपको कहीं पर भी ऐसा वर्णन नहीं आता है। केवट को गले लगाना, शबरी के जूठे भेर खाना, और रही बात पूरे वनवासियों की सेना, वानर आदि जातियों की पूरी सेना खड़ी कर लेना। वानर भी एक आदिवासी जाति थी जो लगभग देखने में, जिनका चेहरा जो है वानर बंदर की तरह मिलता जुलता होता था, लेकिन वो मनुष्य होते थे, उनकी पूंछ भी होती थी, और पूंछ तो मनुष्य के भी है, अनडेवलप्ड है, विकसित नहीं है। बायोलॉजी अगर आपने पढ़ी हो तो हमारे क्या हमारे पूंछ अंग नहीं है क्या? पूंछ वाले जो अंग, जो पूंछ निकलते हैं जहां से, कमर से, वहां पर मनुष्य की भी हड्डी में बहुत छोटी सी पूंछ होती है। कभी आप स्केलेटन को देखना या एनाटॉमी थोड़ा सा, बायोलॉजी थोड़ा सा पढ़िए आप, पूंछ दिखती है, वो डेवलप नहीं, अनडेवलप्ड पूंछ है मनुष्य के पास, अनडेवलप्ड है।
तो उस समय कुछ ऐसी आदिवासी जातियां थी जिनके ऐसे रूप हुआ करते थे, रंग हुआ करते थे। तो ऐसे ऐसे लोगों की सेना भगवान राम ने खड़ी की। भगवान राम ने ऐसे लोगों की सेना खड़ी की, उनके घर में रहे, सुग्रीव के यहां पर रहे, उसका आतिथ्य स्वीकार किया। तब कहां चली गई थी जात पात छुआछूत? तब कहां चले गए थे? तो इसीलिए यह हमें समझने की आवश्यकता है। तो निषाद राज निषाद हैं और वो भगवान राम जैसी ही उनकी सीमा में प्रवेश करते हैं तो मित्रतापूर्वक वो जाके मिलते हैं, मित्रतापूर्वक वो जाके मिलते हैं और बहुत सारे उपहार लेकर जाते। गोस्वामी तुलसीदास जी वर्णन कर रहे हैं तो क्या लिखते हैं, आइए उस पर हम विचार करते हैं। यह सुधि गुह निषाद जब पाई, मुदित लिए प्रिय बंधु बोलाई, लिए फल मूल भेंट भरी भारा, मिलन चले वही हर्षु अपारा। जब निषाद राज गुह ने यह खबर पाई तब आनंदित होकर उसने अपने प्रियजनों और भाई बंधुओं को बुला लिया और भेंट देने के लिए फल मूल लेकर और उन्हें भारों में भर के मिलने के लिए चल दी। उनके हृदय में हर्ष का पार नहीं था, वो बड़े प्रसन्न थे। करी दंडवत भेंट धरी आगे, प्रभु ही बिलोकत अति अनुरागे, सहज स्नेह बिबस रघुराई, पूछी कुशल निकट बैठाई। दंडवत करके भेंट सामने रखकर वह अत्यंत प्रेम से प्रभु को देखने लगे। श्री राम जी से स्वाभाविक स्नेह के वश होकर उनके पास बैठकर, बिल्कुल बराबर में बैठकर और पास बैठकर, सोचिए वो निषाद हैं और राम क्षत्रिय कुल से है, रघुकुल से हैं। यद्यपि सब तो कश्यप के ही पुत्र हैं, कोई किसी भी जाति का हो, सब कश्यप ऋषि के ही पुत्र हैं। वो कश्यप ऋषि जिनके नाम पर कश्मीर का नामकरण हुआ था। कश्मीर में एक झील है, झील है, उस झील को ही वास्तव में उस झील का ही नाम कश्मीर है। उस झील के नाम पर ही पूरे क्षेत्र का नाम कश्मीर पड़ा और बाद में राज्य का नाम कश्मीर पड़ा। तो झील का ही नाम कश्मीर है। तो मीर का अर्थ वास्तव में डल लेक के लिए वो कहा गया है, झील को कहा गया है। तो सब कश्यप के ही पुत्र हैं, चाहे निषाद हो, चाहे ढोल हो, चाहे वानर हो, चाहे जो भी हो। चलिए, करी दंडवत भेंट धरी आगे, भेंट रखा और अपने बराबर में अपने साथ जो है उनके बैठकर उनका कुशल पूछे। नाथ कुशल पद पंकज देखे, भयउ भाग भाजन जन लेखे, देव धरनी धनुधाम तुम्हारा, मैं जनु नीच सहित परिवार। निषाद राज ने उत्तर दिया, हे नाथ, आपके चरण कमल के दर्शन से ही कुशल है। आपके चरण बिंदों के दर्शन कर आज मैं भाग्यवान पुरुषों की गिनती में आ गया हूं। सत्य बात है, तभी निषाद राज का यह नाम हो रहा है आज।
आज भगवान राम जी के साथ, लक्ष्मण जी के साथ निषाद राज की भी अपार महिमा आ गई है। अयोध्या में रहने वाले उनके भगवान के रिश्तेदारों से भी ज्यादा महत्वपूर्ण बन जाते हैं निषाद राज, केवट और शबरी और हनुमान ज्यादा महत्वपूर्ण पात्र है रामायण में। निषाद राज ने उत्तर दिया, हे नाथ, आपके चरण कमल के दर्शन से ही कुशल है सब। आज मैं भाग्यवान पुरुषों की गिनती में आ गया हूं देव। यह पृथ्वी, धन और घर सब आपका है, मैं तो परिवार सहित आपका नीच सेवक हूं। कृपा करिय पुर धारिय पाऊ, थापिय जनु सब लोग सिहाऊ, कहे सत्य सब सखा सुजाना, मोहि दिन पितु आय सुआना। अब कृपा करके श्रृंगवेरपुर में मेरे नगरी में पधारिए और प्रतिष्ठा बढ़ाइए, जिससे सब लोग मेरे भाग्य की बड़ाई करें। श्री रामचंद्र जी ने कहा कि हे सुजान सखा, तुमने जो कुछ कहा है सब सत्य है। मेरे सखा, मेरे मित्र, सब सत्य है, परंतु पिताजी ने मुझको और ही आज्ञा दे रखी है कि मुझे चौदह वर्ष का वनवास लेना है। बरस चार दस बासु बन मुनि व्रत बेशु आहारु, ग्राम बासु नहीं उचित सुनी, गुह भयो दुख अबारू। और आज्ञा के अनुसार मुझे चौदह वर्ष तक मुनियों का व्रत और वेश धारण कर मुनियों के योग्य आहार करते हुए वन, वन में ही बसना है। गांव के भीतर निवास करना उचित नहीं है, किसी के घर पे जाना भी उचित नहीं है। यह सुनकर निषाद राज गुह को बड़ा दुख हुआ। राम लखन सिय रूप निहारी, कहीं सप्रेम ग्राम नर नारी, ते पितु मातु कहु सखी कैसे, जिन पठे बन बालक ऐसे। श्री राम जी, लक्ष्मण जी और सीता जी के रूप को देखकर गांव के स्त्री पुरुष प्रेम के साथ चर्चा करते हैं। कोई कहती है कि हे सखी, कहो तो वे माता पिता कैसे हैं जिन्होंने ऐसे सुंदर सुकुमार बालकों को वन में भेज दिया। अब किसको क्या पता कि क्या घटना घटी है और अपने घर की बात बताए कौन। एक कहीं भल भूपति किन्हा, लोयन लाहु हम ही विधि दिन्हा, तब निषाद पति उर अनुमाना तरु सिंसुपा मनोहर जाना। कोई एक कहते कि राजा ने अच्छा ही किया, इसी बहाने हमें भी ब्रह्मा ने नेत्रों का लाभ दे दिया, हमें श्री रामचंद्र जी के दर्शन हो गए। तब निषाद राज ने हृदय में अनुमान किया तो अशोक के पेड़ को मनोहर समझा उनके ठहरने के लिए। ले रघुनाथ ही ठाव दिखावा, कहे वो राम सब भांति सुहावा, पुरुजन करी जुहारु घर आए, रघुबर संध्या करन सिधाए। श्री राम जी ने को लेकर जब जाकर वह स्थान दिखाया, श्री रामचंद्र जी ने कहा कि यह सब प्रकार से सुंदर स्थान है। वन के भीतर ही अशोक के वृक्ष कहीं लगे थे, वहीं पर कोई स्थान ठहरने के लिए, वन में ठहरने के लिए दिखाया।
पूर्वासी लोग वंदना करते हुए अपने अपने घर लौट गए। निषाद राज के राज्य के जो लोग थे वो दर्शन करने आए और चले गए। गुह सवारी कोई अपने साथ भेंट भेंट लाया, भेंट भेंट लाया, खाने पीने की चीजें लाया। गुह सवारी साथरी डसाई, कुश किसलमय मृदुल सुहाई, सुचिफल मूल मधुर मृदु जानी, दोना भरी भरी राख से पानी। गुह ने कुश और कोमल पत्तों के कोमल और सुंदर साथरी सजाकर बिछा दी और पवित्र मीठे और कोमल देखकर दोनों भर भर कर फल मूल और पानी रख दिए, दोनों बना लिए उन्होंने पत्तों के। सिय सुमंत्र भ्राता सहित कंद मूल फल खाई, शयन किन्न रघुवंश मनी पाए पलोटत भाई। सीता जी सुमंत्र जी और भाई लक्ष्मण जी सहित कंद मूल फल खाकर रघुकुल मनीषी रामचंद्र जी लेट गए। भाई लक्ष्मण जी उनके पैर दबाने लगे। उठे लखनु प्रभु सोवत जानी, कही सची वही सोवन मृदुबानी, कचुक दूरी सजी बान सरासन, जागन लगे बैठी बिरासन। फिर प्रभु श्री रामचंद्र जी को सोते जा, जानकर लक्ष्मण जी उठे और कोमल वाणी से मंत्री सुमंत्र जी को सोने के लिए कहकर वहां से कुछ दूर पर, अभी भी सुमंत्र जी हैं साथ में, दूर पर धनुष बाण से सजकर वीरासन से बैठकर जागने लगे, पहरा देने लगे। लक्ष्मण जी जागकर गुह बुलाई पाहरु प्रतीति, ठाव ठाव राखे अति प्रीति, आप लखन पही बैठे जाई, कटी भाति सर चाप चढ़ाई। गुह ने विश्वामित्र विश्वास पात्र पहरेदार को बुलाकर अत्यंत प्रेम से जगह जगह नियुक्त कर दिया और आप कमर में तस्कर बांधकर तथा धनुष पर बांध चढ़ाकर लक्ष्मण जी के पास जाकर बैठ गए। सोवत प्रभु ही निहारी निषादु, भयो प्रेम बस हृदय विषादु, तनु पुलकित जलु लोचन बहई, बचन सप्रेम लखन न सन कहई। प्रभु को जमीन पर सोते हुए देखकर, प्रभु को जमीन पर सोते हुए देखकर प्रेमवश निषाद राज के हृदय में विषाद उत्पन्न हो गया। प्रेम तो है प्रभु से, लेकिन एक मन में विषाद हुआ, उसका शरीर पुलकित हो गया और नेत्रों में आंसू बहने लगे। वह प्रेम सहित लक्ष्मण जी से वचन कहने लगा, भूपति भवन सुभाए सुहावा, सुरपति सदनु न पटतर पावा, मणि मय रचित चारु चौबारे, जनु रतिपति निज हाथ सवारे। महाराज दशरथ जी का महल तो स्वभाव से ही बहुत सुंदर है, इंद्र भवन भी जिसकी समानता नहीं कर सकता है, इंद्र भवन भी जिसकी समानता नहीं कर सकता है, वैसा तो उनका सुंदर महल है। मणि में रचित चारु चौबारे, जनु रतिपति निज हाथ सवारे, कि सुंदर मनिया लगी है, रति के पति कामदेव ने अपने ही हाथों से जैसा सजाया हो वैसा सुंदर महल है। सुचि सुविचित्र सुभोगमय सुमन सुगंध सुबास, पलंग मणि दीप जहां सब विधि सकल सुपास। जो पवित्र है, बड़े ही विलक्षण सुंदर भोग पदार्थों से उनका महल परिपूर्ण है। सुवासित है जहां सुंदर पलंग मणियों के दीपक तथा सब प्रकार का भरा पूरा आराम है।
विविध बसन उपधान तुराई, क्षीर फेन मृदु बिसद सुहाई, तहसी राम सैन निशि करही, निज छवि रति मनोज मधुहरही। जहां अनेकों वस्त्र तकिए और गद्दे हैं, जो दूध के फेन के समान कोमल, निर्मल और सुंदर हैं, वहां श्री सीता जी और श्री रामचंद्र जी रात को सोया करते थे और अपनी शोभा से रति और कामदेव के गर्व को हरण करते थे। ते सिय राम साथरी सोए, श्रमित बसन बिनु जाहि न जोए, मातु पिता परिजन पुरबासी, सखा सुशील दास अरुदासी। वहां श्री सीता और श्री राम जी आज घास फूस की साथरी पर थके हुए बिना वस्त्र के ही सोए हैं। ऐसी दशा में वे देखे नहीं जाते। माता पिता कुटुंबी प्रवासी मित्र अच्छे शील स्वभाव के दास और दासियां हैं। सीता जी राम जी घास पूछ की साथरी पर, मतलब कि कोई बिछौना नहीं है और कोई चादर नहीं ओढ़ रखी, कंबल चादर कुछ भी ओढ़ने के लिए नहीं है, इसीलिए कहा कि बिना वस्त्र के। ऐसी दशा में वे देखे भी नहीं जाते, इतना दुखमय उनका जीवन है। माता पिता कुटुंबी पूर्ववासी मित्र अच्छे शील स्वभाव के दास और दासियां हैं। अब क्या है कि तुलसीदास जी काव्य रचना कर रहे हैं, कथा नहीं लिख रहे हैं। आप जब पढ़ते हो तो कथा की तरह पढ़ते हो, लेकिन यहां पर तुलसीदास जी काव्य रचना कर रहे हैं। तो काव्य रचना कर रहे हैं तो कविता के महत्व को बढ़ाकर लिखा जाता है, दृश्य के महत्व को बढ़ाकर लिखा जाता है। तेरे सिय राम साथ हरि सोए, श्रमित बसन बिनु जाहि न जो। इस प्रकार से वो सो रहे हैं। मातु पिता परिजन पुरवासी, सखा सुशील दास और दासी। जोग वही अच्छे स्वभाव के हैं दास और दासियां, सब है, महल है, फिर भी इस तरह से सो रहे हैं, क्या बात है। जोग वही जिन्हि प्राण की नाई, मही सोवत्तई राम गोसाई, पिता जनक जग विदित प्रभाव, ससुर सुरेश सखा रघुराव। सब जिनकी अपने प्राणों की तरह सार संभार करते, वही प्रभु श्री रामचंद्र जी आज पृथ्वी पर, भूमि पर सो रहे हैं। जिनके पिता जनक जी हैं, जिनका प्रभाव जगत से प्रसिद्ध है, और जिनके ससुर इंद्र में मित्र रघुराज दशरथ जी हैं। रामचंद्र पति सौ देही, सोवत मही विधि बामन केही, सिय रघुबीर की कानन जोगु, कर्म प्रधान सत्य कह लोग। पति श्री रामचंद्र जी हैं, वही जानकी जी आज जमीन पर सो रही हैं। विधाता किसको प्रतिकूल नहीं होता। सीता जी और रामचंद्र जी क्या वन के योग्य हैं? क्या वन में रहने योग्य हैं? लोग सच कहते हैं कि कर्म ही प्रधान है, कर्म प्रधान सत्य कह लागू। कैकई नंदनी मंदमती कठिन कुटिलपन किन, जेहि रघुनंदन जानक ही सुख अवसर दुख दीन। कैकई राज की लड़की नीच बुद्धि कैकई ने बड़ी कुटिलता की है, जिसने रघुनंदन श्री राम जी और जानकी जी को सुख के समय दुख दे दिया। अब निषाद राज जी जो जानते हैं वो बोलते हैं।
भई दिनकर कुल विपट कुठारी, कुमति किन्न सब विश्व दुखारी, भयहु विषादु निषाद ही भारी, राम सिय मही सैन निहारी। भगवान राम को इस प्रकार से सोता हुआ देख उन्हें बहुत दुख हो रहा है। बोले लखन मधुर वृद्धि बानी, ज्ञान विराग भगती रससानी। अब लखन जी प्रवचन सुनाएंगे, लख, लखन जी अब चर्चा करेंगे। निषाद राज ने अपना दुख तो व्यक्त कर दिया, लेकिन लक्ष्मण जी अब जो सुनाने वाले हैं, जो समझाने वाले हैं, बहुत ही अद्भुत है। क्या है लक्ष्मण जी क्या कहते हैं? बोले लखन मधुर मृदुबानी, ज्ञान विराग भक्ति रससानी। लक्ष्मण जी ने मधुर वाणी बोली, ज्ञान वैराग और भक्ति से सनी हुई वाणी बोली। काहू न को सुख दुख कर दाता, निज कृत कर्म भोग सब भ्राता। कोई किसी को सुख दुख नहीं देने वाला, सब अपने ही किए हुए कर्मों का फल भोगते हैं। और रामचंद्र जी भी स्वयं कर्म कर कर अपने ही कर्मों से उपजे हुए फलों का भोग कर रहे हैं, परंतु फर्क इतना है कि वो ज्ञानी पुरुष हैं, वो तो ईश्वर कहे जाते हैं, ईश्वर हैं, ज्ञानी हैं, उन्हें कौन सा दुख, क्योंकि वो जानते हैं कि ये संसार स्वप्न के मानिंद है। और यही लक्ष्मण जी समझाते हैं। काहू न को सुख दुख कर दाता, निज कृत कर्म भोग सब भ्राता। जो जोग वियोग भोग भल मंदा, हित अनहित मध्यम भ्रम फंदा। जन्म मरण जह लगी जग जालू, संपति विपति कर्म अरुकालु। संयोग मतलब मिलना, संयोग जोग विजोग भोग भल मंदा, संयोग वियोग भले बुरे का भोग, शत्रु मित्र और उदासीन, ये सभी भ्रम के फंदे हैं ये संसार। अब यहां पर लक्ष्मण जी आदि गुरु शंकराचार्य की विचारधारा को यहां रखने वाले, आदि गुरु शंकराचार्य की विचारधारा को यहां पर रखने वाले हैं कि यह संसार भ्रम के समान है, ये सभी भ्रम के फंदे हैं। जन्म मृत्यु संपत्ति विपत्ति कर्म और काल, जहां तक जगत के जंजाल हैं। धरनी धाम धनु पुर परिवारु, सर्ग नरक जहां लगी व्यवहारु। देखिए सुने गुनिय मन माही, मोह मूल परमार्थ नाही। धरती घर धन नगर परिवार स्वर्ग और नरक आदि जहां तक व्यवहार है, यह व्यवहारिक जगत, यह व्यवहारिक जगत जहां तक यह व्यवहार है, जो देखने सुनने में और मन के अंदर विचारने में आता है, जो इंद्रियों के द्वारा देखने सुनने और मन में विचारने में आता है, इन सब का मूल मोह अज्ञान ही है, परमार्थ नहीं है। मोह में परमार्थ नहीं होता, परमार्थ तो समाधि में होता है, ध्यान योग में परमार्थ है, साधना में परमार्थ है। सपने होई भिखारी नृप रंकु नाकपति होई, जागे लाभु न हानि कछु तिमि प्रपंच जिय जोई। जैसे स्वप्न में राजा भिखारी हो जाए।
जैसे स्वप्न में राजा भिखारी हो जाए, कंगाल स्वर्ग का इंद्र बन जाए, स्वामी बन जाए, राजा भिखारी और सपने में कंगाल जो है स्वर्ग का इंद्र बन जाए, तो जागने पर लाभ या हानि कुछ भी नहीं है। वैसे ही यह दृश्य प्रपंच को हृदय से देखना चाहिए। यह संपूर्ण दृश्य प्रपंच स्वप्न के मानिंद है। यह संपूर्ण दृश्य प्रपंच स्वप्न के समान है। जैसे स्वप्न की अवस्था में स्वप्न ही सत्य होता है, जैसे स्वप्न की अवस्था में स्वप्न ही सत्य होता है, जागने पर स्वप्न मिथ्या हो जाता है, असत्य हो जाता है। वैसे ही यह संसार, संसार की अवस्था में, जागृत अवस्था में सत्य प्रतीत हो रहा है, परंतु है नहीं। व्यवहारिकता में यह सत्य प्रतीत हो रहा है, इसीलिए संसार का सत्य माना है आदि गुरु शंकराचार्य ने व्यवहारिकता में। यहां पर अद्वैत सिद्धांत को गोस्वामी तुलसीदास जी प्रस्तुत कर रहे हैं। किस दृश्य प्रपंच को हृदय से देखना चाहिए। यह दृश्य प्रपंच है। अस विचार नहीं कीजिए रोसु, काहुई बदी ना देई दोसु, मोह निशा सब सोव निहारा, देखिए सपन अनेक प्रकारा। ऐसा विचार कर क्रोध नहीं करना चाहिए और ना किसी को व्यर्थ दोष ही देना चाहिए। सब लोग मोह रूपी रात्रि में सोने वाले हैं और सोते हुए उन्हें अनेकों प्रकार के स्वप्न दिखाई देते हैं, सबको दिखाई देता है, और स्वप्न की अवस्था में स्वप्न ही सत्य होता है। ठीक, ये सब जानते हैं कि स्वप्न की अवस्था में स्वप्न ही सत्य होता है। लेकिन जैसे ही आप नींद से उठ जाते हैं, जाग जाते हैं, बिन जागे दुख दूर ना होई, जो सपने सिर काटे कोई, स्वप्न में आपका कोई सिर काट रहा हो, वैसे ही ये संपूर्ण संसार है। लेकिन इस संपूर्ण संसार का कर्म बंधन है, इसकी भी एक व्यवस्था है। कर्म बंधन इसकी व्यवस्था है। व्यवहारिकता में तो व्यवस्था होगी ही। जहां पर कोई व्यवहारिकता नहीं है, जहां पर परमार्थ है, जहां पर ब्रह्म है, वहां कोई व्यवस्था की आवश्यकता ही नहीं है, तो वहां कोई व्यवस्था भी नहीं है। व्यवस्था है, सिस्टम है, नियम है, कहां है? संसार में है, संसार में है। इसीलिए यह स्वप्न के मानिंद है, कर्म फल का सिद्धांत है। तो अद्वैत सिद्धांत यहां आ जाता है। एहि जग जामनि जाग ही जोगी, परमारथी प्रपंच वियोगी, जानिए तब ही जीव जग जागा, जब सब विषय विलास विरागा। एहि जग जामनि जाग ही जोगी, इस जगत रूपी रात्रि में, इस जगत रूपी रात्रि में योगी लोग जागते हैं। या निशा सर्वभूतानां तस्याम जागर्ति संयमी, यस्याम जागृति भूतानि सा निशा पश्यतो मुने।
श्री कृष्ण भगवान अर्जुन से कह रहे हैं, श्री कृष्ण भगवान अर्जुन से कह रहे हैं, या निशा सर्वभूतानाम तस्याम जागृति संयमी। और वही बात गोस्वामी तुलसीदास जी यहां पर लक्ष्मण जी निषाद राज को कह रहे हैं। यह लक्ष्मण का ज्ञान है। ऐसे ही नहीं परशुराम जी से भिड़ गए थे, परशुराम जी से ऐसे ही नहीं भिड़ गए थे, अपने आध्यात्मिक ज्ञान के बल पे भिड़े थे। यही जग जामनि जागहि जोगी, परमारथी प्रपंच वियोगी, जानिए तब ही जीव जग जागा, जब सब विषय विलास विरागा। जागा हुआ कौन है? जागा हुआ कौन है? लक्ष्मण जी बता रहे हैं, इस जगत रूपी रात्रि में योगी लोग जागते हैं, जो परमार्थी हैं और प्रपंच से छूटे हुए हैं, माया से छूटे हुए हैं। जगत में जीव को जागा हुआ तभी जानना चाहिए जब वो माया से छूटा हुआ हो। इस संसार में जागा हुआ कौन है? नहीं तो सब सोए हुए हैं। Everyone is sleeping, only yogis, आत्मज्ञानीज are awaking. वो जागे हुए हैं, उनका जागृति हो रही है, वो जगे हुए हैं। लेकिन संसार सोया हुआ है, जगत रूपी रात्रि में, माया रूपी रात्रि में सोया हुआ है। यही बात भगवान कृष्ण अर्जुन को समझाते हैं। या निशा सर्वभूतानाम तस्याम जागृति संयमी, यस्याम जागृति भूतानि सा निशा पश्यतो मुने। इस जगत रूपी रात्रि में योगी लोग जागते हैं, जो परमार्थी हैं और प्रपंच से छूटे हुए हैं। जगत में जीव को जागा हुआ तभी जानना चाहिए तो संपूर्ण भोग विलासों से वैराग्य हो जाए। होए विवेक मोह भ्रम भागा, तब रघुनाथ चरण अनुरागा, सखा परम परमार्थु एहु, मन कर्म बचन राम पद नेहु। विवेक होने पर मोह रूपी भ्रम भाग जाता है, तब अज्ञान का नाश होने पर श्री रघुनाथ जी के चरणों में प्रेम होता है। हे सखा, मन वचन और क्रम से श्री राम के चरणों में प्रेम होना यह परमार्थ से ही संभव है। राम ब्रह्म परमार्थ रूपा, अविगत अलख अनादि अनूपा, सकल विकार रहित गत भेदा, कहीं नित नेत निरूप ही वेदा। यहां पर राम को पर्यायवाची समझिए ब्रह्म का। श्री राम जी परमार्थ स्वरूप पर ब्रह्म को ही श्री राम कहा जाता है। वे अविगत, सर्वव्यापी, अलख, अनादि, अनुपम, सब विकारों से रहित हैं। भेद शून्य है, उनमें कोई भेद नहीं है, वो किसी प्रकार का भेद नहीं करते हैं। वेद जिनका नित्य गुणगान करता है।
ठीक है, तो इस प्रकार से लक्ष्मण जी प्रवचन माया के बारे में, कर्म के बारे में, स्वप्न के बारे में सब समझा देते हैं, सब बता देते हैं। तो जिज्ञासुओं, तो बहुत सुंदर प्रसंग। और आज होलिका दहन है, परसों होली का महापर्व है। तो होलिका दहन भक्त प्रहलाद के स्मरण में मनाया जाता है कि भक्त प्रहलाद ने भक्त प्रहलाद की रक्षा हेतु भगवान का आवेश अवतार हुआ था। आवेश अवतार, आवेश अवतार यह प्रहलाद की भक्ति की शक्ति थी। इसलिए भरोसा भक्ति का करोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। भक्ति करोगे तो जरूर हो जाएगा, नहीं तो कहां से होगा। तो उस स्मरण में हम आज करते हैं धर्म की विजय हुई, जहां पर उसके पिता हिरण्यकश्यपु ने हिरण्यकश्यपु ने उसको मारने के लिए, अपने पुत्र को मारने के लिए, क्योंकि वो उनको भगवान नहीं मानता था, उनको भगवान नहीं मानता था हिरण्य हिरण्यकश्यपु को, तो फिर वो उसको मारने के लिए अपनी ही बहन जिसको ब्रह्मा का वरदान मिला था, वरदान मिला था कि वो कभी जलेगी नहीं, उसकी गोद में बिठा देता है और आग लगा देता है, चिता पे बिठा देता है और चिता पे आग लगा देता है। लेकिन वरदान झूठा साबित होता है। वरदान झूठा नहीं साबित होता, वरदान इसलिए नहीं दिया गया था कि तुम किसी का अहित करोगी, तुम किसी को अगर बचाने के लिए अगर काम करोगी तो अग्नि तुम्हें नहीं जलाएगी। अच्छे धर्म के लिए तुम इस्तेमाल करोगी अपनी सिद्धियों का तो तुम्हारा कल्याण होगा, परंतु किसी का अहित करोगी तो तुम्हारा भी अहित होगा। और वही होलिका के साथ हुआ और होली जल गई, प्रहलाद बच गए। तो वास्तव में धर्म की विजय है, अधर्म का विनाश है, ऐसा प्रतीक लिया जाता है। चलिए, होली का पर्व है, अभी अभी आएंगे होली के पर्व के ऊपर भी चर्चा करेंगे, बहुत सारे ऐसे विषय हैं। तो होली का पर्व मनाएं, लेकिन होली का पर्व होली की तरह मनाएं। कैसे होली का पर्व मनाना चाहिए कल के विचार में लेते हैं। कल और भी कुछ अलग हटके कुछ विचार आएंगे। अभी कुछ दिनों में आपको कुछ अलग हटके, क्योंकि कई लोगों ने को बहुत ही गंभीर प्रश्न किए हैं, तो उन गंभीर प्रश्नों पर भी उत्तर देने होते हैं, तो उसके ऊपर भी कुछ विचार आएंगे। और रामचरितमानस का जो प्रसंग है, भगवान चले गए, निषाद राज से मिल लिए, बहुत सुंदर प्रसंग, बहुत सुंदर प्रवचन लक्ष्मण जी ने सुनाया आज इस संसार के विषय में, इस माया के विषय में कि जीवन स्वप्न के मानंद है। वास्तव में जो जोगी है वो जागा हुआ है, राम जागे हुए हैं, लक्ष्मण जागे हुए हैं, निषाद राज जागे हुए हैं।
लेकिन सब सोए हुए हैं, इसलिए आप जागे हुए हो या सोए हुए हो, अपने आप को देख लो। आप जागे हुए हो या सोए हुए हो, अपने आप से पूछो, कहीं सोए तो नहीं हुए। जाग जाओ, इस माया की निद्रा में मत सोवो, जगत की निद्रा में मत सोवो, जाग जाओ। राम जगे हुए हैं, लक्ष्मण भी जगे हुए हैं। जागने का मतलब यह नहीं कि रात भर सोना नहीं है। या निशा सर्वभूतानाम तस्याम जागृति संयमी, यस्याम जागृति भूतानि सा निशा पश्यतो मुने। ठीक, तो मुनिगण जागते हैं, वो जगत की निद्रा में सोते नहीं, मोह रूपी निद्रा में सोते नहीं, माया रूपी निद्रा में सोते नहीं। कहने का मतलब ये, वो सारे कर्म करते, राम जी कर रहे हैं ना, युद्ध भी कर रहे हैं, वो जागे भी हुए हैं, युद्ध भी कर रहे हैं, सारे कर्तव्यों को भी निभा रहे हैं, लेकिन जागृत अवस्था से, मोह के वशीभूत नहीं, मोह के वशीभूत नहीं, जागे हुए होकर कर रहे हैं, जागे हुए होकर कर रहे हैं। तो हमें विचार करने की आवश्यकता है, इस विषय को समझने की आवश्यकता है। जागना किसे बताया गया है, और स्वप्न तो ये सारा संसार ही स्वप्न के मानिंद है, लेकिन स्वप्न में ही कर्म बंधन है। तो व्यक्ति को कर्म तो करना पड़ता है, और महान विभूतियां हमें जगाने के लिए आती हैं, समझाने के लिए आती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं आपकी टिप्पणियों की ओर और, और फिर विराम देंगे इस कार्यक्रम को। विनोद कुमार सूद जी बहुत अभिनंदन है, बबीता धीमान जी, सरोज साहू जी, नवजोत नाथ जी, काशीनाथ जी, राजू पाल जी, सविता नायक, कल्पना बागड़े जी, माधुरी कोल्हे जी, जय श्री राम, यश सेठ जी, विक्रम सिंह जी, उषा श्रीवास्तव, गौरव जी, विक्रम सिंह जी, सोमू, समिता सावंत, अर्जन भाई चौहान, विनोद कुमार शर्मा, शंकर प्रसाद, विष्णु चंद्र मौर्य, संतोष देवी, ज्योति दत्ता, योगेंद्र पंडित, विंदेश्वरी मिश्रा, रतन सिंह, बिसलाल बहादुर सिंह, रामनिवास मीना, उज्जवल छेत्री, रामविलास जी, राम सिंह कश्यप, पिंटू वासवा, शिवम भट्ट, रूपलाल विश्वकर्मा, मनीष यादव, गोविंद प्रसाद नीमा जी, श्वेता कुमारी, भरत छबलानी, सरोज कृष्णानी, कमलेश खैरनर, गंगाराम गंगरदे जी, चंद्रेश्वर पांडे जी, सुनील राजभर जी, भरत छबलानी जी। क्या भरत छबलानी जी कह रहे हैं, क्या भगत प्रहलाद और होलिका की कथा कल, कौन सी कथा सत्य है? कौन सी कथा को हम सत्य मान ले? इतिहास में ऐसी लिखी हुई कौन सी घटना है जो सत्य है? अरे भाई, न्यूज फेक हो जाती है तो हिस्ट्री की क्या बात करोगे? जब समाचार फेक हो जाते हैं तो हिस्ट्री की क्या बात करोगे? पहली बात तो यह है। लेकिन प्रश्न प्रहलाद और होलिका की कथा पर क्यों?
संपूर्ण संसार ही वैकल्पिक है, विचारों से पैदा हो रहा है, सारी चीजें विचारों से पैदा हो रही हैं। एक अनुभूति है, आप जितनी भी सारी चीजें देख रहे हैं वो नेत्रों के कारण आपको दिखाई दे रही हैं, इसके लिए नेत्र जिम्मेदार है, क्योंकि नेत्रों में देखने की उतनी ही क्षमता है जितना वो देख सकते हैं। तो भला इस संसार में सत्य ही क्या है? कौन सी मान्यता को आप सत्य मान लेंगे कि भाई ऐसा मान लो तो सत्य हो जाएगा? तो ये प्रश्न भी बिल्कुल काल्पनिक हो जाता है। फिर आप उसमें निहित शिक्षा को ग्रहण कीजिए, शिक्षा को ग्रहण कीजिए। बाकी जब शिक्षा सही है तो कथा भी सही है। अगर सही शिक्षा हमें मिल रही है, सही संदेश हमें मिल रहा है, तो कथा भी फिर सही है। फिर कथा को गलत कैसे बोलेंगे? ठीक है, अगर कुछ ज्ञान मिल रहा है, साधना मिल रही है, उसका लाभ उठाइए। भक्त प्रहलाद की एकाग्रता, समर्पण अपनी विचारधारा पर, और एकाग्रता समर्पण वो हमारे भीतर आ जाए, तप करने की वो इच्छा जो ध्रुव और प्रहलाद में थी। बाल्य अवस्था में ध्रुव के अंदर तपस्या करने की तीव्र इच्छा पैदा हो गई। तो तपस्या करने की, अब देखिए आप कह दोगे नहीं भाई वो तो उनके पिताजी ऐसे ऐसे थे तो वो चले गए तपस्या करने। भाई पिताजी बहुत के ऐसे वैसे होते हैं, पिता माता बहुत के ऐसे वैसे होते हैं, लेकिन सब लोग तपस्या करने क्यों नहीं निकल जा रहे? ध्रुव ही क्यों निकल रहे हैं तपस्या करने के लिए? तो यह भी है। तो इसीलिए भक्ति की जो पराकाष्ठा है, भक्ति की जो श्रेष्ठता है और धर्म का जो विजय है, सात्विकता का चुनना है आपको। सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण पड़े हुए हैं संसार में, आप कैसे चुनते हैं, आपका चुनाव कैसे हो? रावण ने भी चुनाव किया, तीनों भाइयों ने कठोर तपस्या की और तीनों भाइयों ने चुनाव किया। आप देख लो, आपको रावण जैसा चुनाव करना है, कुंभकर्ण जैसा चुनाव करना है, विभीषण जैसा चुनाव करना है, आपकी मर्जी है, ये आपकी मर्जी, आप क्या चुन के चुनोगे, आप चुनाव क्या करोगे, ठीक है। तो आप इत, आप इस चैनल को हमेशा सुनते हैं, देखते हैं। मैं कभी भी ऐसे विषयों पर चर्चा नहीं करता, मैं कभी भी ऐसे विषयों पर चर्चा नहीं करता ये कथा काल्पनिक है कि सत्य है। यहां पर चर्चा होता है कॉन्सेप्ट्स पर, दर्शन पर, दर्शन पर। अगर राम कथा भी चल रही है तो उसमें से दर्शन ही निकालकर आपके सामने रखा जा रहा है। हाँ, राम कथा का तो इतिहास है भौगोलिक, यहां तक कि कैलिफोर्निया की यूनिवर्सिटी ने कहा है कि geographically, geographically we can mark this story. हम जियोग्राफी में, अर्थात भूमि पर, जियोग्राफी मतलब जो भूमि का विज्ञान है, हम वहां पर कथा को मार्क कर सकते हैं। It's means it is true. Ram जहां जहां गए आज भी उन जगहों का नाम है।
आज भी वो स्थान है। यहां तक कि समुद्र से श्रीलंका तक जो सेतु बांधा गया उसका भी आज प्रमाण है। नासा ने भले एडम ब्रिज कर कह दिया, लेकिन बहुत सारे अमेरिकन ये बोलते हैं कि एडम का नाम लेने से पहले इस पुल का जिक्र तो रामायण में किया जा चुका है। ठीक है, उनका स्वार्थ था, बाद में वो धीरे धीरे थोड़ा चुप हो गए, शांत हो गए कि भाई उनके ग्रंथों में जो हजारों साल पहले लिखे गए हैं उनमें ये ऐसा कुछ बताया गया है, लंका और इस तरह से तमिलनाडु रामेश्वरम से ऐसे एक सेतु बना हुआ है, आज भी है। जियोग्राफिकली प्रूव होता है कि राम थे। ठीक है, तो प्रहलाद भी थे और हिरण्याक्ष भी था और हिरण्यकशिपु भी थे। जब राम की बात सत्य है तो सभी बातें भी सत्य है, बस समझने के लिए विवेक चाहिए। पुराणों की कथा, इसलिए मैंने कभी भी आज तक ये टॉपिक नहीं लिया कि क्या काल्पनिक है और क्या काल्पनिक नहीं है। जीवन बेहतर बने उन सूत्रों को हमें निकालना है और सनातन धर्म को सही से समझना है। ठीक है, सही से समझना है कि शास्त्र क्या कहते हैं और जीवन में हम क्या धारण कर सकते हैं। अगर वो हो जाता है तो सब ठीक है, कल्पना भी सहायक है फिर तो, ये तो कल्पना भी व्यर्थ है। और रही बात, कोई भी कथा ले लो आप, आप जीसस की कथा ले, ईसा मसीह का, काल्पनिक है, सौ प्रतिशत काल्पनिक है। और ये मैं नहीं कहता, बहुत सारे ऐसे क्रिश्चियन स्कॉलर हैं, हिस्टोरियन है जो दावा करते हैं कि ऐसा कोई व्यक्ति कभी हुआ ही नहीं, जीसस क्राइस्ट नाम का आदमी कभी हुआ ही नहीं। आपको वीडियो चाहिए मुझे बताइए, मैं आपको वीडियो सेंड कर दूंगा। ऐसे ऐसा प्रूफ देने वाले हिस्टोरियन, इतिहासकार हैं। वहां तो जाकर कभी पूछो पूरे साहस के साथ, अरे ये कोई कहानी काल्पनिक कहानी है क्या? काल्पनिक क्या है? आप किसी मानते हो कि कोई ऊपर में बैठा हुआ, यही सबसे बड़ी कल्पना है। आप कल्पना के आधार पर तो मानते हो ना कोई ऊपर बैठा हुआ है। तो इसीलिए इस विषय को छोड़ दीजिए और मैं इस विषय पर चर्चा नहीं करता और आगे से ऐसे प्रश्न का उत्तर नहीं दूंगा। ठीक है, भिखू कुचाड़िया जी, गणेश पवार जी, उत्कर्ष तिवारी जी, वीरेंद्र मिश्रा जी, प्रीतमपुरी गोस्वामी, ओम नमो नारायणाय जी, आपको नमन। ये स्टार स्टार क्या होता है? ठीक है, मार्गदर्शन हम सबको मिलता रहे जी। कल जो है प्रहलाद की कथा पर और भी कुछ विषय लेंगे, कुछ दार्शनिक विषयों पे कल चर्चा होगी, महत्वपूर्ण विषय है।
फिलोसॉफिक टॉपिक है, उस पर कल डिस्कशन होगा और प्रहलाद का होली है तो प्रहलाद का विषय भी कल आ ही जाएगा, ठीक है। पूरी कथा का क्या अर्थ है, क्या समझना चाहिए, क्या समझ के चलना चाहिए, उन सब बातों को हम समझने का प्रयत्न करेंगे। प्रसन्न सोहले जी, जिसको अनुभूति होती है वो जरूर मान सकता है पुरानी कथा को। जय श्री राम। पुरानी कथा को देखिए, जब साहित्य लिखा जाता है, यहां पर भी रामचरितमानस सुनाने से पहले मैंने कहा, कह दिया था कि भाई ये साहित्य है, गोस्वामी तुलसीदास जी काव्य रचना कर रहे हैं और काव्य रचना होगा, वहां अलंकार होगा, वहां उपमा होगी। आप भी लिखोगे तो वैसे लिखोगे, अपने आप को लेखक मान लो फिर लिखो। तो पुराणों की कथा सत्य है, लेकिन एग्जैक्टली जैसे जैसे आपने पढ़ा है वैसे ही वैसे ही सत्य है, मैं ये नहीं कहता, क्योंकि लेखक ने लिखा है, उसका उसने साहित्यीकरण कर दिया है, घटना का साहित्यीकरण हो गया है। तो हो सकती है कि घटना हमें कुछ और ढंग से थोड़ी सी दिखे, हाँ, लेकिन वैसी घटना घटी थी ये जरूर है, ये जरूर है, लेकिन साहित्यीकरण करने के कारण हमें कुछ और पता चलना शुरू हो जाता है। और रही बात भाव विज्ञान है, भावना में शक्ति होती है, इसको कोई नकार नहीं सकता। बड़े से बड़े मिरेकल, बड़े से बड़े जो चमत्कार हुए हैं वो भाव शक्ति से हुए हैं, भाव शक्ति का परिणाम होता है। और भक्त प्रहलाद की भाव शक्ति थी कि वहां पर नरसिंह अवतार हुआ और हिरण्यकश्यपु का वध हुआ। इसमें कल्पना वाली बात नहीं है। अगर इसको समझना है तो पतंजलि का योग सूत्र समझिए। इसीलिए मैं कहता हूं, अगर दर्शन समझ में आता है, यदि षड दर्शन समझ में आता है तो पुराणों की कथा समझने में समस्या नहीं होगी। यदि षड दर्शन समझ में आता है, अगर महर्षि पतंजलि ने जो एकाग्रता का विज्ञान समझाया है कि आप अपने कंसंट्रेशन को इतने हायर लेवल पर ले जाते हैं जहां पर आप इंद्रियों की सीमा क्रॉस कर जाते हैं और फिर वहां पर बहुत कुछ होता है। वही विभूति पाद में महर्षि पतंजलि ने लिखा है, वही विभूति पाद में महर्षि पतंजलि ने बिताया है, समझाया है, वो एकाग्रता का विज्ञान है, वो DHYAN YOG का विज्ञान है, वह अष्टांग योग का विज्ञान है। तो खंबा फाड़कर नरसिंह भगवान प्रकट हुए थे कि नहीं हुए थे? प्रहलाद एक सिद्ध भक्त है, साधारण भक्त नहीं है। उसने अपनी एकाग्रता को, उसने अपने भजन को सिद्ध कर लिया है, और जब सिद्ध कर लिया है तो क्यों नहीं प्रकट हो सकते? फिर आपको उसी के अनुसार मानना पड़ेगा जो विभूति पाद में महर्षि पतंजलि समझा रहे।
ठीक है, तो काल्पनिक फिर उसे नहीं कह सकते। इसीलिए अगर दार्शनिक व्यू पहले हमारे पास है तो पुराणों की कथा थोड़ी समझ में आएगी, नहीं तो काल्पनिक लगेगी फिर। और रही बात कथा, दूसरा कथा का लेखन, लिखने के बाद कथा, कथा वही है, घटना वही है, लेकिन फिर भी जब आप किताब पढ़ोगे, उस घटना को जब आप पुस्तक में पढ़ोगे लेखक के द्वारा लिखने के बाद, तो उसमें फर्क तो आ जाएगा। तो कुछ ना कुछ लेखक महोदय अपनी विचारधारा के अनुसार शब्दों का जोड़ तोड़ कर लेंगे, और कुछ जो है लेखक महोदय उस दृश्य को और अच्छा बताने के चक्कर में और अच्छे से दिखाने के चक्कर में पाठक को वो कुछ शब्दों का प्रयोग करेंगे, तो वहां पर भी हो सकता है कि हम समझना कुछ और समझने कुछ और लग जाए, यह भी हो सकता है। इसीलिए काव्य रचना तुलसीदास जी की है। लोग तुलसीदास जी ने ये लिख दिया, तुलसीदास, अरे भाई प्रसंग पढ़ो, प्रसंगों में सारी बात है, प्रसंगों में ही सारी बात है। तो ये सारी चीजें समझना पड़ेगा। श्री गुफ चावड़ा जी, कबीर साहेब भगवान है, भगवान का अर्थ क्या होता है ये बता दीजिए। जैसे कोई व्यक्ति रूपवान होता है, जैसे कोई व्यक्ति धनवान होता है, कोई धन से संपन्न तो धनवान, कोई रूप से संपन्न तो रूपवान। भाई साहब श्रीगुप्त छावड़ा जी वैसे ही भगवान होता है। जो भगों से संपन्न है वो भगवान है, बाकी भग किसे कहते ढूंढिए। यहां लिखने के पहले कि कबीर साहब भगवान हैं, आपको पहले रिसर्च करना चाहिए था ग्रामर के ऊपर, संस्कृत भाषा के ऊपर, कि भगवान कहते किसको हैं। लैक ऑफ लिंग्विस्टिक नॉलेज। इसीलिए बर्कले, बर्कले का नाम सुना है आपने, पाश्चात्य दार्शनिक बर्कले, विट्जेस्टाइन का नाम सुना है आपने? कभी विट्जेस्टाइन को पढ़िए, कभी बर्कले को पढ़िए, वेस्टर्न फिलोसफी में जाके पढ़िए थोड़ा सा। लैंग्वेज के ऊपर उन्होंने फिलोसफी दी थी, लैंग्वेज के ऊपर। Correct your language, what are you writing and what is the meaning of word. आप अगर कबीर साहब को भगवान कह रहे हो तो क्या सोच के कह रहे हो? क्या आप भगवान का सही सही अर्थ जानते हो? ये जो शब्द आजकल जो संगठन और संस्थाएं बनी हुई है, कोई शिव बाबा बोलेगा शिव बाबा है, अरे शिव का क्या अर्थ होता है? शिव शब्द कहां से ले आए? पुराणों से ही तो लिया है ना। सबसे पहले तुमने शिव शब्द निकाला था कि पुराणों और शास्त्रों में पहले लिखा हुआ है। तो ये ये संगठन संस्थाएं यही काम करती हैं और आपको कुछ करना नहीं है, इसीलिए ये चैनल है। आप सही सही फैक्ट्स को जानिए। धर्म के विषय में जो फैक्ट्स मौजूद है वो लोगों को नहीं पता। भेड़ चाल है, भेड़ चाल है, और भेड़ चाल का परिणाम बहुत बुरा होता है। भेड़ चाल का जो परिणाम होता है वो बहुत बुरा होता है। इसलिए भेड़ चाल में मत चलिए, जानिए, समझिए। भगवान इज नॉट गॉड, भगवान इज नॉट अल्लाह, भगवान इज ए डिफरेंट थिंग।
ठीक, भगवान किसे कहा गया? जैसे आप रूपवान हैं, जैसे आप धनवान हैं, वैसे ही भगवान होते हैं। इसलिए ऋषियों को भी भगवान कहा गया है। उपनिषद में पिपलाद ऋषि को, प्रश्नोपनिषद, पिपलाद ऋषि को उनके शिष्य भगवान कहते हैं, भगवान कहते हैं। तो शब्दों का प्रयोग किसी को घोषणा करने में बड़ा आनंद आता है। कुएं का मेंढक बन जाना, हमारे गुरुजी ये कहते हैं हम झंडा उठाएंगे, हम नारा लगाएंगे, नारेबाजी का माहौल है और नारा लगाना भेड़ों का काम होता है, सियारों का काम होता है। एक सियार हुआ हुआ करेगा, सारे हुआ हुआ करेंगे, पता है नहीं कुछ। मुझे सब कुछ पता है ऐसा भी नहीं है, लेकिन सामाजिक जो आज का माहौल है, मुझे जो थोड़ा पता है वो बता रहा हूं। लेकिन फिर भी जिन विषयों पे पता है, इसीलिए उस कई लोग मुझसे कहते हैं कि आप इस विषय पे बोलिए, आप उस विषय पे बोलिए, आप ये सुनाइए। मैं नहीं, एक महानुभाव आ गए कि आप पॉलिटिक्स से रिलेट कर कर सारी बातें बोलिए। मुझे, मैं जो बोल सकता हूं और जो मेरा अध्ययन साधना है मैं वही बोलूंगा, दूसरा क्यों बोलूंगा भाई? आपको अगर लगता है कि इस विषय पे बोलना चाहिए तो आप जाके बोल लीजिए, ठीक है। तो ये समझना है और अपने विषय से ही ये चीजें चलेगी। इसलिए जो फैक्ट्स हैं, जो रिलीजियस धार्मिक फैक्ट्स हैं, जो धर्म के विषय में जो बातें हैं, उनको सही तरीके से जानना चाहिए, समझना चाहिए। ये गुरुओं के चक्कर में मैं ये नहीं कहता कि हर गुरु गलत है या हर गुरु कोई गलत रास्ता दिखा दिखा रहा है, लेकिन जो टर्मिनोलॉजी है वो बहुत खतरनाक हो गई है, वो बहुत खतरनाक हो गई है। इसीलिए अभी पीछे कोई गुरुजी अली मौला कर रहे थे तो मैंने आज भी बोल रहा हूं, पहले भी बोला था, करो अच्छी बात है, अली मौला करना बुरी बात नहीं, लेकिन who is Ali and who is Maula आपको जानना चाहिए करने के पहले। आपको करने के पहले ये जानना चाहिए कि who is Ali and who is Maula, बस इतना ही काफी है। मैं अली मौला का विरोध नहीं कर रहा, लेकिन ये बता रहा हूं कि अगर आप शिवरात्रि के दिन अली मौला कर रहे हैं तो please explain who is Ali and who is Maula. लोगों को यह भी तो पता चलना चाहिए, तो आप करिए तो अच्छा लगता है। अगर आप नहीं बता सकते कि who is Ali and who is Maula, अगर आप नहीं बता सकते तो मत करिए, फिर क्यों कर रहे हैं फिर? वैसे ही कबीर साहिब भगवान थे, मान लो, मैं तो कहता हूं शिगुब छावड़ा जी ही भगवान है। जो शिगुब छावड़ा नाम से व्यक्ति, यही भगवान है। मैं आप ही को भगवान करता हूं, प्रणाम करता हूं।
चलिए ठीक है, इसी के साथ विराम देते हैं और कल फिर मिलते हैं आपसे, मिलते हैं कल 9 बजे LIVE चर्चा में। होली पर भी चर्चा होगी, लेकिन दूसरे कई महत्वपूर्ण विषय हैं उस पर भी चर्चा होगी। होली हम कैसे मनाएं, होली कैसे मनानी चाहिए और लोग कैसे मनाते हैं, उस पर भी चर्चा होगी। ठीक है, तो कल मिलते हैं। बहुत बहुत आभार आप सभी का, जुड़े रहे, बने रहे। और आपको लगता है, यदि आपको लगता है कि हाँ हमें इस चैनल से जुड़ना चाहिए, लोगों को जुड़ना चाहिए, तो जरूर शेयर किया कीजिए, जरूर लोगों से शेयर करिए और शेयर करके आप जो है उन तक पहुंचाइए और समझाइए। ठीक है, इसी के साथ मैं विचारों को विराम देता हूं। बहुत बहुत आभार आप सभी का।